कांग्रेस नेता इमरान प्रतापगढ़ी हमारे साथ हैं। इमरान जी, आज संसद में वॉकआउट कर दिया कांग्रेस ने, राज्यसभा से भी किया और लोकसभा से भी किया। आखिर नाराजगी क्या है? गृह मंत्री खुद आए, बयान दे के गए, उसके बाद रक्षा मंत्री, गृह पहले गृह मंत्री ने भी दिया, उसके बाद फिर सदन में रक्षा मंत्री ने बयान दिया।
रक्षा मंत्री।
तो आखिर नाराजगी क्या है आप लोग?
नहीं, देखिए, नाराजगी शब्द यहाँ मायने नहीं रखते हैं। हमारी देश की रक्षा से, देश की सरहद से जुड़ी किसी भी स्थिति पर विपक्ष की नाराजगी नहीं हो सकती। विपक्ष सीधे एक सवाल कर रहा है कि जब 9 दिसंबर की घटना तो उसको आपने देश से छुपा के क्यों रखा, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर रक्षा मंत्री बयान देने आ रहे हैं तो उससे पहले गृह मंत्री जी का मीडिया में बयान देना, ये बहुत ही बहुत बड़ा सवाल है। ये इस सवाल की गंभीरता देश को समझनी पड़ेगी कि जो चीज रक्षा मंत्री को बोलनी है आकर के सदन में, उससे पहले गृह मंत्री आकर के अगर मीडिया में बयान दे रहे हैं तो फिर रक्षा मंत्री के मायने क्या बचते हैं। दूसरी बात यह कि यह घटना पहली घटना नहीं है। डोकलाम हमने देखा, गलवान हमने देखा, हालिया के 2-3 सालों में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की सरकार चीन के मसले पे विफल साबित हो रही है, कोई ठोस नीति नहीं है। आपने झूला भी झुलाया था, आपने चाय भी पिलाई, आपने भाषणों में कहा कि ना कोई घुसा था, ना कोई घुस आया है, ना कोई वापस गया, ये भी झूठ साबित हुआ। तस्वीरें मौजूद हैं, विजुअल मौजूद हैं। ऐसे में मुझे लगता है कि अब गुमराह करना बंद करिए। हम सरकार पे यही दबाव डाल रहे हैं कि हम और जवानों की शहादत नहीं चाहते। हम, आपने चीन की सरहद को बिल्कुल ऐसे फ्री खोल दिया है कि कोई भी आए और कोई भी चला जाए। आज की जो रिपोर्ट्स हैं वो है कि 600 के आसपास सैनिक आए थे पीएलए के और तैयारी से आए थे। वो झड़प करके, गंभीर झड़प, आप अपने खुद आपका जो वक्तव्य है उसमें ये शब्द है। तो ऐसे में ये बहुत, मुझे लग रहा है कि आप गंभीरता नहीं दिखा रहे हैं इस मुद्दे पे, सरकार गंभीरता नहीं दिखा रही है, राजनीतिक इच्छा शक्ति की कमी है।
लाल आंखें दिखाने की बात की थी प्रधानमंत्री ने, उन्होंने यहाँ तक कहा कि एक इंच जमीन हमारी ना कोई ले सकता है, ना किसी ने ली है। और जो भी पहले की पहले की जब कांग्रेस की सरकार थी उस जमाने की बात कर रहे हैं कि उस समय में जो चीन ने हमारी जमीन हड़पी थी।
देखिए, तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता के काफिला क्यों लूटा। भाषण तो उन्होंने दिए थे कि एक इंच कोई जमीन नहीं ले सकता, लेकिन अवैध कब्जे हुए हैं इस दौरान, आपने देखा है कि नहीं? तो उनकी बात तो झूठ साबित हुई। अब प्रश्न उनसे पूछिए कि ऐसा क्यों हो रहा है, सिर्फ भाषण क्यों, कोई एक्शन क्यों नहीं, कोई कार्रवाई क्यों नहीं? ना कोई घुसा था ना कोई घुसा, तो देश ने देखा ना कि लोग घुसे थे, 20 जवान शहीद हुए ना, गलवान में हुए थे या नहीं हुए थे? तो प्रधानमंत्री जी के बात झूठी साबित हुई या नहीं?
बिल्कुल गलवान में बिल्कुल गलवान।
इसका मतलब चाइना के मामले पर मौजूदा सरकार झूठ बोल रही है।
गृह मंत्री जी ने आज फिर वो राजीव गांधी फाउंडेशन की बात की कि उनको प्राइवेट फंड दिया जाता था और उनको उसको बैन करने की भी बात की जा रही है।
<laughs> वही है कि जब किसी मुद्दे पर घिरेंगे तो आप एक दूसरा फालतू का मुद्दा उठा के लाएँगे। आज का जो विषय है उस पे जवाब दीजिए, हम उस पे जवाब मांग रहे हैं। आप कितना भी गुमराह करेंगे, देश को मुद्दे से भटकाना चाहेंगे। हम आपसे पूछ रहे हैं कि चाइना बॉर्डर पर इस तरह की घटनाएँ रोज क्यों घट रही हैं, इसकी पुनरावृत्ति कब रुकेगी?
ये साफ कहना था इमरान प्रतापगढ़ी का कि लगातार जो मुद्दे की बात है उस पर ना बात करते हुए मुद्दे को गुमराह कर रही है सरकार, इस पर इमरान प्रतापगढ़ी बोल रहे थे। कैमरामैन धीरज ठाकुर के साथ विनय सिंह, न्यूज़ ट्वेंटी फोर, दिल्ली।